हेलो बच्छों गुद मॉर्निंग कैसे हो आप लोग उमीद करती हूँ कि आप लोग सब बहुत बढ़िया होंगे ठीक है तो हमने जो लेटर्स पढ़े थे इससे पहले वाले वीडियोस में तो हमने पढ़ा था A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, R तक हमने पढ़ लिया था आर के बाद अच्छों लेटर्स आता है वो होता है S तो S से देखिए कितनी सारी चीज़ें होती है S for Sun, Sky, Six, Sea, Short, Ship, Snail, Swan, Soldier, Sunflower, Squirrel, Snake और एक हमारा सप्टा का दिन भी होता है that is Sunday यहाँ पर सूज भी है फिर स्पाइडर भी है ठीक है उसके बाद जो लेटर आता है यह T, T for train, T for triangle, T for truck, T for three, T for toolbox, T for tire, T for tree तो हमने कर लिया उसके बाद है T for tulip, T for tip, T for tail, T for tiger, T for ten, T for tea, T for table, T for teacher, T for tie यह होके अट लेटर T, T के बाद आता है U, U से होता है अप, अपका मतलब होता है उपर जाना यूनिफर्म, अंडर, यूटेंसिल्स, अंब्रेला, एंड और्ड, ठीक है U के बाद आता है V, V से होता है वेजिटेबल्स, वॉलीवॉल, वाश, वाइलन, वैन, वीना, वाइलेट यह वाइलन देखा हुआ अपने सिंगर्स को लोग को बजाते हुए, यह एक मुजिकल इंस्ट्रुमेंट है, ठीक है वी के बाद आता है W, W से होता है विन्डो, वाच, वाल, वेब, वेल, वेस्ट, वाटरमेलन, वेल, वार्म, वील, वाटर, ठीक है इसके बाद जो लेटर आता है वो होता है X, X से होता है X-ray, Xylophone, X-mastry and Xenops यह एक छिरियां होती है, उसके बाद Y, Y से होता है योग, यलो, याच, यो-यो, येम, यार्ड, योगर्ट, ठीक है य के बाद जो हमारा लास्ट लेटर है, that is Z, Z से होता है जू, जैबरा, जिग-जैक, जिप, जूम, जीरो, जैब ठीक है तो Y, Z सारे लेटर्स हो गए आज हमने टोटल एट लेटर्स बागी के जो बच गए थे वो पढ़ें, थीक है वो कहां से थे, S, T, U, B, W, X, Y, Z हमने Z तक पढ़ लिया, सारे अलफाबेट्स कम्प्लीट कर लिया, हमने तीनों वीडियो को मिला के सुरू से हमने क्या सब पढ़ा A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z तो इसको आप लोग अपने घर पर रिवीजन करेंगे और सारे अलफाबेट्स को और भी जानने और समझने की कोसिस करेंगे ठीक है, उन्हें पहचानने की कोसिस करेंगे और अब इससे आगे जो है, मैं आपको इन सारे चीजों को लिखना बताऊंगी कि कैसे कोई letter हम लोग लिखते हैं, capital में कैसे लिखते हैं, small में कैसे लिखते हैं, ठीक है? तब तक के लिए आप लोग घर में अच्छे से रहिएगा और मन से पढ़िएगा, thank you, keep watching, bye